Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने ऐलान किया है कि राज्य में सरकारी नौकरी अब सिर्फ Madhya Pradesh के युवाओं को दी जाएगी। सीएम shivraj singh chouhan ने यह भी कहा कि प्रदेश के संसाधन प्रदेश के बच्चों के लिए हो। इसके लिए सरकार जरूरी कानूनी प्रावधान करने जा रही है। आंकड़े बताते हैं कि राज्य में शिक्षित बेरोजगार युवाओं की संख्या तकरीबन 30 लाख हो गई है और इसमें हर महीने इजाफा हो रहा है।
आज Madhya Pradesh सरकार ने एक महत्वपूर्ण फैसला किया है। Madhya Pradesh की शासकीय नौकरियाँ अब केवल Madhya Pradesh के बच्चों को दी जाएगी। इसके लिए हम आवश्यक कानूनी प्रावधान कर रहे हैं। Madhya Pradesh के संसाधन Madhya Pradesh के बच्चों के लिए।
हालाँकि Madhya Pradesh में बड़े पैमाने पर सरकारी पद खाली पड़े हैं, जिन्हें शिवराज सरकार अभी तक नहीं भर पाई है। लिहाजा उनके इस नए ऐलान पर विपक्षी दल कांग्रेस ने उन्हें घेरना शुरू कर दिया है। Madhya Pradesh कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष और कांग्रेस विधायक जीतू पटवारी ने पूछा है कि सिर्फ घोषणा से क्या होगा। घोषणा वीर जी, बताइए कब तक सभी रिक्त पचास हजार शासकीय पद भरेंगे, क्योंकि अगर भर्ती नहीं होगी तो ऐसे प्रावधानों का कोई महत्व ही नहीं है। कर्मचारियों के एरियर्स और इंक्रीमेंट कब से देना शुरू कर रहे हैं?
पंद्रह साल के मुख्यमंत्री आदरणीय शिवराज सिंह जी को अब समझ में आया है कि पूरा प्रदेश मैंने बेरोजगार कर दिया है। उन्होंने आज कहा कि Madhya Pradesh के संसाधनों पर पहला अधिकार Madhya Pradesh के बच्चों का है। याद रहे, कमलनाथ जी ने, पूर्व मुख्यमंत्री जी ने इस तरह की विधा कि Madhya Pradesh के बच्चों का अधिकार पहले Madhya Pradesh पे प्राइवेट सेक्टर में, सरकारी सेक्टर की नौकरियों में है, ये भी, वे विजन दिया है और उसके लिए काम किया है। फिर भी हम इस पूरी घोषणा का, पूरी बात का स्वागत करते हैं। पर याद रहे कि शिवराज सिंह जी को घोषणावीर के नाम से भी जाना जाता है। शिवराज सिंह जी, आपने कितनी घोषणाएँ की, कितने डिसीजन लिए और कितने इंप्लीमेंट हुए और अंतोगत्वा कितने पे रिजल्ट पॉजिटिव उस ओर निकला, इसका जो रिजल्ट है वो जीरो है। आपकी योजनाओं का लाभ अंतोगत्वा कितना होता है ये सर्वविदित है। आशा है कि इस निर्णय का लाभ Madhya Pradesh के बच्चों को मिले, अन्यथा आपकी इक्कीस हजार घोषणाएँ पहले भी अधूरी है, ये एक उसमें और न बढ़े, इसकी आशा के साथ आपको धन्यवाद।
हालाँकि राज्य में सरकारी नौकरियाँ राज्य के युवाओं को दिए जाने पर बीजेपी और कांग्रेस एकमत है। पिछले दिनों पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने मांग की थी कि Madhya Pradesh में शासकीय सेवाओं में यहाँ के युवाओं को ही लिया जाए।
दिग्विजय सिंह ने याद दिलाया था कि उन्होंने अपने कार्यकाल में दसवीं और बारहवीं पास प्रदेश के युवाओं को नौकरी देने का नियम बनाया था, जिसे सत्ता परिवर्तन के बाद भाजपा ने बदल दिया था। मगर 2019 में जब कांग्रेस ने सत्ता में वापसी की तो उस वक्त के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने 70 फीसदी प्राइवेट नौकरियां राज्य के युवाओं के लिए आरक्षित कर दी थी। इन सब के बीच आंकड़े बताते हैं कि राज्य में बेरोजगारों की तादाद में तेजी से इजाफा हो रहा है और उन्हें नौकरियों के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। पूर्व सीएम कमलनाथ के मुताबिक अक्टूबर 2018 में Madhya Pradesh में पंजीकृत शिक्षित बेरोजगारों की संख्या बीस लाख सतहत्तर हजार दो सौ बाईस थी, जो अक्टूबर 2019 में बढ़कर सत्ताईस लाख उन्यासी हजार सात सौ पच्चीस हो गई। Madhya Pradesh विधानसभा में पेश किए गए आंकड़ों के मुताबिक प्रदेश में अक्टूबर 2019 तक करीब 28 लाख शिक्षित बेरोजगार थे। वहीं साल 2020 में अब तक कुल दो लाख उनचास हजार दो सौ छप्पन शिक्षित लोगों ने रोजगार कार्यालय में अपना पंजीकरण करवाया है, जिनमें एक लाख चौरानवे हजार एक सौ साठ Madhya Pradesh के हैं, जबकि पचपन हजार छियानवे लोग दूसरे राज्यों के हैं। Bureau report, Gonews.